कासगंज जनपद एक सरकारी शिक्षिका द्वारा नेताजी मुलायम सिंह यादव पर अशोभनीय, अभद्र, गैर मर्यादित टिप्पणी किए जाने के बाद सपा नेता और उनके चहेतों में भारी आक्रोश है।
कासगंज जनपद एक सरकारी शिक्षिका द्वारा नेताजी मुलायम सिंह यादव पर अशोभनीय, अभद्र और अमर्यादित टिप्पणी किए जाने के बाद सपा नेता और उनके चहेतों ने भारी आक्रोश है। सपा नेताओं ने डीएमएसपी को ज्ञापन सौंपकर अभद्र टिप्पणी करने वाली शिक्षिका के खिलाफ कार्रवाई किए जाने की मांग की है। एसपी बीवीजीटीएस मूर्ति को दिए गए ज्ञापन में समाजवादी पार्टी नेताओं ने बताया कि कासगंज के राजकीय इंटर कॉलेज नौरथा में प्रधानाचार्य समीक्षा सिंह हैं, जो कि किसी न किसी बात को लेकर राजनीतिक सुर्खियों में रहती हैं। उन्होंने आजाद सत्रों नेताजी मुलायम सिंह यादव के निधन पर हर कोई राजकीय शोक मना रहा था, तो वहीं समीक्षा सिंह ने एक सोशल मीडिया पर राष्ट्रीय पुत्री अपने श्रद्धा पुष्प किसी पापी को अर्पण नहीं करूंगी, श्री राम द्रोही हो, मैं उसका बंधन नहीं करूंगी। पोस्टर वायरल होने के बाद नेताजी के समर्थकों में खासा आक्रोश फैल गया और तमाम समीक्षा सिंह की पोस्ट पर विरोध में कमेंट शुरू हो गए। ज्ञापन के बाद सपा के राष्ट्रीय प्रवक्ता मोहम्मद हफीज गांधी ने बताया कि कासगंज में एक सरकारी टीचर है समीक्षा सिंह, जिन्होंने नेताजी मुलायम सिंह को लेकर गैर मर्यादित और गैर संसदीय टिप्पणी की थी, जिससे मैं समझता हूं कि समाजवादी पार्टी के ही नहीं बल्कि जो लोग नेताजी को प्यार करते हैं उनका भी सम्मान करते हैं, उन सभी लोगों को आघात लगा है, कहीं ना कहीं उनके दिल पर चोट लगी है। इस सिलसिले में आज हम सब लोग एसएसपी साहब से मिले और उन्हें ज्ञापन दिया कि सरकारी कर्मचारी हैं, वह राजनीतिक कमेंट नहीं कर सकती और मर्यादित गैर संसदीय कमेंट नहीं कर सकती। इसी सिलसिले में हमने ज्ञापन देकर टीचर के खिलाफ कार्रवाई किए जाने की मांग की। इस घटना को लेकर एसएसपी बीवीजीटीएस मूर्ति ने बताया कि समाजवादी पार्टी के नेताओं ने एक ज्ञापन दिया है, जिसमें एक प्रधानाचार्य हैं, उन्होंने नेताजी के खिलाफ एक अभद्र टिप्पणी की है। इस मामले की जांच पड़ताल कराकर सुसंगत धाराओं में रिपोर्ट दर्ज कराई जाएगी। Gbn24 के लिए कासगंज से अशोक शर्मा की रिपोर्ट।
कासगंज में एक सरकारी टीचर हैं समीक्षा सिंह, उन्होंने माननीय नेताजी को लेकर एक गैर मर्यादित और गैर संसदीय एक टिप्पणी की थी, जिससे मैं समझता हूं कि सिर्फ समाजवादी पार्टी के लोग नहीं बल्कि जो लोग नेताजी को प्यार करते हैं, उनसे उनका सम्मान करते हैं, उन सभी लोगों को आघात लगा, उनको कहीं ना कहीं उनके दिल पे चोट लगी। और इसी सिलसिले में आज हम यहाँ पर एसएसपी साहब से मिलने आए थे और उनको एक ज्ञापन दिया है कि इनके खिलाफ एक्शन होना चाहिए, क्योंकि जो भी सरकारी कर्मचारी है उसका एक कोड ऑफ कंडक्ट है, वो पॉलिटिकल कमेंट्स नहीं कर सकते और वो भी गैर मर्यादित, अमर्यादित, गैर संसदीय कमेंट नहीं कर सकते। तो इसी सिलसिले में आज हम ज्ञापन देने आए थे और ज्ञापन में हमने ये मांग की है कि इनके खिलाफ एक्शन होना चाहिए।
देखिए, कासगंज के कुछ समाजवादी पार्टी के कुछ कार्यकर्ता आए हैं। उन उन्होंने एक कासगंज के एक प्रधान आचार्य के बारे में कहा कि उन्होंने कुछ फेसबुक में कुछ अभद्र टिप्पणी की है। उसके संबंध में उन्होंने हमें ज्ञापन दिया है और हमने उनको आश्वासन दिया है कि हम लोग उसमें जांच करेंगे और जो भी अगर कहीं पर भी कोई गलती पाते हैं तो उसमें सुसंगत धाराओं में हम लोग कार्रवाई कराएं।
सर कौन पढ़ा स्कूल टीचर है जो कौन से स्कूल में पढ़ाते हैं?
वो तो ज्ञापन में लिखा है, एक बार जांच हो जाए फिर हम बताएंगे कि क्या क्या मतलब मामला है इसमें।